Makar Sankranti Hindu धर्म का एक विशेष और अहम त्योहार है। इस पर्व को संक्रांति, खिचड़ी आदि नामों से भी पुकारा जाता है। इस दिन सूर्य देव धनु राशि से मकर राशि में प्रवेश करते हैं। सूर्य के राशि परिवर्तन को ही मकर संक्रांति कहा जाता है। इस दिन सूर्यदेव की पूजा करने पर व्यक्ति की हर मनोकामना पूरी होती है। इसे उत्तरायणी के नाम से भी जाना जाता है। इस दिन जप, तप, दान, स्नान आदि का महत्व बहुत अधिक होता है। तो आइए जानते हैं मकर संक्रांति का सही समय और तारीख। मकर संक्रांति को लेकर काफ़ी दुविधा रहती है कि किस दिन मनाई जाती है। कुछ लोगों का मानना है कि ये मकर संक्रांति 14 जनवरी को मनाई जाती है, जबकि कुछ लोग इसे 15 जनवरी को मनाते हैं। आपको बता दें, इस साल मकर संक्रांति 14 जनवरी को मनाई जाएगी। इस दिन सूर्यदेव की उपासना की जाती है। तो इस साल मकर संक्रांति 14 जनवरी 2021 दिन बृहस्पतिवार को है। मकर संक्रांति पुण्य काल आठ बजकर तीस मिनट से सत्रह बजकर पैंतालीस मिनट तक, अवधि नौ घंटे सोलह मिनट है।
साथ ही गुड़, तिल, रेवड़ी, गच्चक आदि प्रसाद के रूप में बांटा जाता है।
मकर संक्रांति महापुण्य काल आठ बजकर तीस मिनट से दस बजकर पंद्रह मिनट तक है, अवधि एक घंटा पैंतालीस मिनट। तो क्या है मकर संक्रांति पर विशेष, तो ये अब हम जानते हैं। मकर संक्रांति का पुण्य काल आठ घंटे का रहेगा। ये सुबह आठ बजकर तीस मिनट से शाम को पाँच बजकर पैंतालीस मिनट तक होगा। शास्त्रों के अनुसार इस दौरान स्नान दान से कई गुना फल प्राप्त होता है। मान्यता है कि इस वर्ष चंद त्योहार पर चंद्रमा, शनि, बुध और गुरु ग्रह भी मकर राशि में होंगे। ऐसे में मकर संक्रांति को बेहद ही शुभ फलदायी माना जाता है। मकर संक्रांति के दिन अगर दान किया जाए तो इसका महत्व बेहद विशेष होता है। इस दिन व्यक्ति को अपने सामर्थ्य अनुसार दान देना चाहिए, साथ ही पवित्र नदियों में स्नान करना चाहिए। इस दिन खिचड़ी का दान देना विशेष फलदायी माना जाता है। साथ ही गुड़, तिल, रेवड़ी, गज्जक आदि का प्रसाद के रूप में भी बांटा जाता है।
तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगर आपको मेरी दी हुई जानकारी अच्छी लगी हो और मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ इसे लाइक करिए, शेयर करिए फ्रेंड्स और फैमिली के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए।
साथ ही राइट हैंड साइड पे एक बेल आइकन है, उसे भी प्रेस कर लीजिए ताकि अगली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाए।
Thank you so much for watching.